Hey guys, welcome to my YouTube channel Vishnu official 23। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में बात की थी कि tense कितने प्रकार के होते हैं, तो उसके बारे में हमने जाना था। tense तीन प्रकार के होते हैं, जैसे present tense, past tense, future tense. मुख्यतः tense तीन प्रकार के होते हैं और इसके बारे में हमने पूरी जानकारी पिछले वीडियो में प्राप्त कर ली थी। तो मैंने आप लोगों को कहा था कि मैं नेक्स्ट वीडियो जो लाऊंगा वो आपको डिटेल में बताऊंगा एक एक tense के बारे में। तो दोस्तों, मेरा ये पहला दूसरा वीडियो आ चुका है Present Indefinite Tense का। तो हम आज जानेंगे दोस्तों कि Present Indefinite Tense क्या है, Present Indefinite Tense किसे कहते हैं। तो Present Indefinite Tense के बारे में हम आइए जानते हैं। इसकी सहायक क्रिया यानी हेल्पिंग वर्ब जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में, इसकी हेल्पिंग वर्ब होता है डू और डज। ये तो हो गया हेल्पिंग वर्ब। अब इसकी पहचान हम कैसे करेंगे कि कौन सा tense है, तो इसके लिए पहचान है इसकी कि यदि वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं, यदि वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं आदि शब्द आते हैं तो वह Present Indefinite Tense कहलाता है। जैसे हम इसकी पहचान ऐसे करेंगे, यदि किसी वाक्य के अंत में ता है, ती है, ते हैं आदि शब्द आते हैं तो वह Present Indefinite Tense कहलाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम देखें कि राम घर जाता है, तो इसके वाक्य के अंत में देखिए ता है आया है, तो ये हमारा Present Indefinite Tense हुआ। इसके वाक्य में आया है ता है, राम घर जाता है, तो इसकी पहचान हो गई कि ये Present Indefinite Tense है। तो दोस्तों, हम जानेंगे Present Indefinite Tense के नियम क्या हैं। तो इसके नियम के बारे में हम जानेंगे। तो इसका पहला नियम ये है कि एक वचन कर्ता के साथ, एक वचन कर्ता के साथ यानी सब्जेक्ट के साथ, एक वचन कर्ता के साथ वर्ब में यानी क्रिया में यस या यस लगाते हैं। तो एक वचन कर्ता के साथ क्रिया में यस या यस लगाते हैं। यस और यस कहाँ लगाते हैं इसके बारे में हम जानेंगे। जिन क्रियाओं के अंत में यानी वर्ब के अंत में, जिस वर्ब के अंत में, जिन क्रियाओं के अंत में ओ कामा सी एच एक्स आदि शब्द आते हैं तो उस क्रियाओं के अंत में यस लगा देते हैं और बाकी क्रियाओं में यस लगाते, यस लगाते हैं, सॉरी। जैसे read plus S equal reads हो जाएगा, यहाँ पर यस ऐड करेंगे तो रीड्स हो जाएगा।
Go plus E S equal goes, यानी इस क्रिया के अंत में हम देखेंगे ओ है तो यहाँ हम लगा देंगे क्या, ई एस। नियम क्या है, जिन क्रियाओं के अंत में O comma C H comma X आता है तो वहाँ पर ई एस ऐड कर देते हैं। ये तो हो गया। अगला नियम देखेंगे कि बहुवचन कर्ता के साथ क्रिया में यस या ई एस नहीं लगाते हैं। यदि हमारा सब्जेक्ट बहुवचन में है तो उसमें हम यस या यस नहीं लगाएंगे, अर्थात क्रिया की फर्स्ट फॉर्म ही रहने देंगे, क्रिया को हम फर्स्ट फॉर्म में ही रहने देंगे। तो हमने ये जान लिया कि यस या यस किस क्रिया में लगेगा, कैसे लगेगा, इसके बारे में हमने जानकारी प्राप्त कर ली। तो दोस्तों हमारा चौथा नियम ये है कि साधारण वाक्यों में सहायक क्रिया, यानी साधारण वाक्यों में हेल्पिंग वर्ब का यूज हम नहीं करते हैं। साधारण वाक्यों में हम हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग नहीं करते हैं। ये भी हो गया। हम हमारा पांचवा जो नियम है, पांचवा रूल, हेल्पिंग वर्ब का प्रयोग निगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में किया जाता है। यानी कि जो सिंपल सेंटेंस रहेंगे उनमें हम हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करेंगे। Present indefinite tense में सिंपल सेंटेंस में हम हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करेंगे। हेल्पिंग वर्ब का यूज सिर्फ निगेटिव और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में ही किया जाएगा। और जैसे हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, वह जाता है, वह हमारा हो गया सब्जेक्ट, जाना ये हो गई हमारी क्रिया यानी वर्ब, वह, वह की इंग्लिश हम लिखेंगे ही, गो, गो माने जाना। यहाँ पे देखेंगे ओ है, क्रिया के अंत में वो है, तो हम इसमें हमारा नियम क्या था, यदि क्रिया के अंत में O comma C H comma X आता है तो वहाँ पर हम ई एस लगाते हैं। तो यहाँ पर गो, गो में ओ आया है लास्ट में, तो हम यहाँ ई एस ऐड कर देंगे, तो यहाँ हो जाएगा ही गोज, वह जाता है। अगला सेंटेंस है हमारा, राम एक पत्र लिखता है, तो राम हमारा सब्जेक्ट हो गया, राम राइट्स ए लेटर। तो ये हमारा राइट्स कैसे हुआ, क्योंकि ना यहाँ पे ओ है, ना सी एच है और ना ही एक्स है, इसलिए हम यहाँ पर एस ऐड करेंगे, तो हो जाएगा Ram writes a letter, Ram एक पत्र लिखता है, Ram writes a letter, letter माने पत्र। हमारा अगला सेंटेंस है विद्यार्थी पढ़ते हैं, विद्यार्थी पढ़ते हैं, तो हो जाएगा हमारा स्टूडेंट्स। अब ये हमारा बहुवचन हो गया है, हमारा जो कर्ता है वो बहुवचन में है, तो हो जाएगा स्टूडेंट्स।
पढ़ते हैं रीड। यदि हमारा कर्ता यानी हमारा सब्जेक्ट बहुवचन में हो तो हम क्रिया में यस या ईएस का यूज नहीं करते हैं, तो इसलिए इसको रीड ही रहने देंगे, इसमें यस या ईएस का यूज हम नहीं करेंगे। तो हमारा अगला सेंटेंस है अध्यापक पढ़ाते हैं। अध्यापक पढ़ाते हैं तो हमारा हो जाएगा टीचर्स टीच। ये भी अध्यापक बहुवचन में आ गया है, पढ़ाते हैं, ये हमारा बहुवचन में आ गया है, तो यहाँ पर हो जाएगा टीच। यहाँ पर भी यस या ईएस का यूज हम नहीं करेंगे, तो सिंपली तौर पर फर्स्ट फॉर्म ही रहने देंगे। हो जाएगा हमारा इसका ट्रांसलेट टीचर्स टीच। हमारा अगला सेंटेंस है सीता गाना गाती है, तो हो जाएगा सीता सिंग्स ए सॉन्ग। इसमें यस इसलिए ऐड होगा, ना यहाँ पे ओ है ना सी एच है वर्ब के अंत में, ना एक्स है, तो यहाँ पर एस लगाएंगे। Sita sings a song. Mummy खाना पकाती हैं, तो इसका हो जाएगा मदर कुक द फूड. इसमें हम यस ऐड करेंगे, मदर कुक्स द फूड. अगला सेंटेंस है हमारा राम स्कूल जाता है। सब्जेक्ट हमारा है Ram, Ram goes to school. यहाँ पर देखेंगे हम क्रिया के अंत में ओ है, तो यहाँ पर हम ई एस ऐड कर देंगे, जैसा मैंने अभी आपको ऊपर बताया था, तो हो जाएगा राम गोज टू स्कूल। हमारा अगला सेंटेंस है गाय दूध देती है, तो गाय का हो जाएगा द काउ गिव, गिव माने देना, तो यहाँ पर एस ऐड होएगा, तो हो जाएगा Ram sorry the cow gives milk, यानी गाय दूध देती है। हमारा अगला सेंटेंस है चपरासी घंटी बजाता है। चपरासी की इंग्लिश होगी प्यून, तो यहाँ पे हम लिखेंगे द प्यून रिंग, रिंग माने बजाना, तो यहाँ पर एस ऐड हो जाएगा, तो हो जाएगा the peon rings the bell, यानी चपरासी घंटी बजाता है। हमारा अगला सेंटेंस है घोड़ा दौड़ता है। अब यहाँ पे हम ये बात ध्यान देंगे कि सारे सेंटेंसों के अंत में ता है, ती है, ते हैं इत्यादि शब्द आए हैं, इसीलिए ये Present Indefinite Tense है। इस बात को हम ध्यान देंगे। हर सेंटेंस के अंत में ता है, ती है, ते हैं होना चाहिए, तभी वह Present Indefinite Tense होगा। तो हमारा सेंटेंस है घोड़ा दौड़ता है, हॉर्स माने क्या होता है घोड़ा, तो हो जाएगा द हॉर्स रन, रन में हम एस ऐड कर देंगे, रन्स हो जाएगा, द हॉर्स रन्स, क्योंकि ये फर्स्ट ये हमारा जो कर्ता है वो फर्स्ट फॉर्म में है, घोड़ा दौड़ता है, तो यहाँ पर रन्स। तुम चाय पीते हो, तुम का हो जाएगा यू, चाय पीते हो, ड्रिंक माने पीना, यस ऐड कर देंगे क्रिया में, यू ड्रिंक्स टी, टी माने चाय। अगला सेंटेंस है हमारा, बच्चे खेलते हैं, तो बच्चे की इंग्लिश होगी चिल्ड्रन, तो यहाँ पे हो जाएगा द चिल्ड्रन प्ले। यहाँ पे जो बच्चे हैं वो बहुवचन में है। नियम हमारा क्या है, यदि कर्ता यदि कर्ता बहुवचन में हो तो हम क्रिया में यस या यस नहीं लगाते हैं। उसी तौर पर हम देखेंगे हमारा जो कर्ता है बच्चे, ये बहुवचन में है, तो यहाँ पर हम क्रिया में यस या यस ऐड नहीं करेंगे, इसलिए हमारा हो जाएगा सेंटेंस द चिल्ड्रन प्ले. हमारा लास्ट सेंटेंस है, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, तो मैं का हो जाएगा आई रीड, रीड में हम एस ऐड कर देंगे, रीड्स हो जाएगा, आई रीड्स द बुक, मैं पुस्तक पढ़ता हूँ, आई रीड्स द बुक. तो ये हमारे इतने सेंटेंस हो गए। तो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। यदि वीडियो पसंद है तो लाइक करें, यदि हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।